हेलो स्टूडेंट, शायद आपने कभी सुना हो कि 16 आनों को मिलाकर के एक रुपया बनाया जाता था। इस तरह का जो कन्वर्सन सिस्टम है वो हमें मिला आईवीसी से, दैट मीन्स कि इंडस वैली सिविलाइजेशन से, जिसको हड़प्पा सिविलाइजेशन भी कहा जाता है, जो लगभग 45 इयर्स पुरानी है। तो इसके अलावा हमें काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे मिली जो हमें एक्सकवेशंस के दौरान मिली, जिससे ये पता चलता है कि हड़प्पा के लोग इतने साल पुराने इन चीज़ों को यूज़ किया करते थे, जो आज भी हम कहीं ना कहीं उनको यूज़ करते हैं। तो सोचो जरा कितने समझदार होंगे। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिली हैं जिनको आज भी हम यूज़ करते हैं और जो वहाँ पर भी वो लोग यूज़ किया करते थे। तो बहुत सारी चीज़ें कौन सी हैं, किस तरह का उनका लाइफस्टाइल होता था, क्या उनका ऑक्यूपेशन होता था, जिससे कि आज तक हम उस पर इंप्लीमेंट करते आ रहे हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हम लोग जानने वाले हैं आज के इस सेशन में, जिसका नाम है इंडस वैली सिविलाइजेशन या फिर जिसको हड़प्पा सिविलाइजेशन, और जो हमारी एनसीईआरटी में ब्रिक बीड्स एंड बोन्स के नाम से बताया गया है। ठीक है, तो welcome to CUET by Adda247, this is Anita Sharma, your history mentor. तो आज के इस सेशन में हम हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम इसका पार्ट पढ़ने वाले हैं बिगनिंग का। तो देखो इसको सबसे पहले हम जानते हैं कि इसको इंडस वैली सिविलाइजेशन, इसको हड़प्पा सिविलाइजेशन या इसको एक कल्चर का नाम क्यों दिया गया है, तो ये सारी चीजें जान लेते हैं। इंडस आईवीसी इसको क्यों कहा जाता है, आईवीसी दैट मींस कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, क्योंकि ये इंडस रिवर, क्योंकि ये इंडस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज के पास में, ट्रिब्यूटरीज का मतलब होता है उसकी सहायक नदियां, उनके पास में पूरी की पूरी ये लोकेटेड थी, फैली हुई थी, इसलिए इसको इंडस वैली का, इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम दिया गया है। क्योंकि सबसे पहले इसकी जो एक एक्सकवेशन थी, इसकी खुदाई थी, वो हड़प्पा नामक एक शहर से इसकी एक्सकवेशन स्टार्ट हुई थी, तो इसीलिए इसका नाम हड़प्पा सिविलाइजेशन रख दिया गया। अब थर्ड पॉइंट आता है हमारे पास कि इसको कल्चर का नाम क्यों दिया गया है। कल्चर का नाम दिया गया है कि एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल एरिया में रहने वाले लोग जब एक ही तरह की चीजें यूज करते हैं जो हमें बहुत सारी साइट से मिले हैं, तो इससे इसका नाम दिया गया है कल्चर का। ठीक है, so these culture were associated with the, तो इन uh, इसको नाम दिया गया, जैसे हमें मान लीजिए शोरतुगई अफगानिस्तान से, या फिर धोलावीरा से, या फिर uh, आपका uh, बनावली हो गया, बहुत सारी ऐसी साइट हैं जिससे हमें बहुत सारी ऐसी चीजें मिली हैं। तो इससे पता चलता है कि वो लोग स्पेसिफिक uh, जिसमें एरिया में रहते थे तो वो इन्हीं चीजों को यूज किया करते थे, इसीलिए इसका नाम कल्चर बताया गया है। Settlements were the generally small, तो उनके जो घर होते थे वो जनरली छोटे होते थे, बहुत बड़े बड़े नहीं होते थे, है ना। तो इस तरह के भी हमें प्रूफ मिले कि सेटलमेंट वर जनरली स्मॉल होते थे, छोटे होते थे, and there were the virtually no large building. और इस तरह से हमें किसी भी तरीके से ये प्रमाणित नहीं होता है, प्रूफ नहीं होता है कि वो लोग मल्टी स्टोर्ड बिल्डिंग में रहा करते थे, बस उनका एक ग्राउंड फ्लोर ही होता था जिसमें वो रहा करते थे, छोटे छोटे घर हुआ करते थे। तो ये कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है। और इसके अलावा इसके अलावा क्या करेंगे, इसके अलावा हम देखेंगे कि पूरी की पूरी सिविलाइजेशन जो थी वो इस तरीके से लोकेटेड थी। अब ये पूरा जो आप रीजन देख रहे हो, ये पूरा जो रीजन देख रहे हो, ये है आपका हड़प्पा का पूरा का पूरा रीजन है, ठीक है। हड़प्पा ये पूरा का पूरा आप देख रहे हो, ये जो कलर्ड एरिया है ये सारा का सारा इतनी इतने इतने पार्ट में ये हड़प्पा सिविलाइजेशन जो थी वो फैली हुई थी। क्लियर है। अब हम करेंगे कि हड़प्पा के ना तीन फेसेस थे, हड़प्पा सिविलाइजेशन को तीन फेसेस में डिवाइड किया गया है। तो एक था आपका अर्ली फेस, एक था क्या अर्ली फेस, एक था आपका मैच्योर मैच्योर फेस और तीसरा क्या था आपका लेटर फेस। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, अर्ली फेस का टाइम पीरियड बताया गया 3300 से लेकर के और 2600 बीसीई तक, ठीक है, 2600 बीसीई तक। मैच्योर हड़प्पा जो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं उसको उसका टाइम पीरियड बताया गया 2600 टू 1900 बीसीई। इसके अलावा लेटर फेज बताया गया है यहाँ पर, लेटर फेज 1900 से आगे जो है वो आपका लेटर फेज हो जाएगा। तो ये पूरा का पूरा इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। अब ये कहां से कहां तक फैली हुई थी, अगर मैं इसके डायरेक्शन की बात करूं तो डायरेक्शन में जो है यहाँ पर नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ईस्ट हो गया, वेस्ट हो गया। नॉर्थ साइड में ये मांडा, ठीक है, नॉर्थ साइड में मांडा जो कि क्या होता है जम्मू कश्मीर, ठीक है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर की तरफ ये फैला हुआ था, मतलब ये जो जम्मू में मांडा है यहां तक ये नॉर्थ साइड में फैला हुआ था। और अगर मैं ईस्ट की बात करूं, अगर मैं ईस्ट की बात करूं तो ईस्ट में आलमगीरपुर, ईस्ट में आलमगीरपुर तक ये फैला हुआ था। तो यहां पर मैं कर देती हूं आलमगीरपुर, आलमगीरपुर, ठीक है, जो कि यूपी में है, जो कि कहां पर है, यूपी के अंदर है, राइट बच्चा। उसके बाद अगर मैं साउथ की बात करूं तो साउथ में दाइमाबाद, साउथ में दाइमाबाद ये यहां तक फैली हुई थी। और इसके अलावा अगर मैं वेस्टर्न साइड की बात करूं तो वेस्टर्न साइड में आप देखिए पूरा का पूरा ये वेस्टर्न साइड ही है, तो आपका ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर बलूचिस्तान वगैरह हो गया, तो यहाँ तक ये फैला हुआ था। दैट मीन्स कि ये जो थी इसकी डायमंड शेप थी इस तरीके से, ठीक है, ये क्या थी, इस तरीके की डायमंड शेप थी और ये इसी शेप में ये पूरी की पूरी जो सिविलाइजेशन थी वो फैली हुई थी। अब हम चलते हैं आगे की तरफ। तो आगे क्या कहते हैं कि सबसिस्टेंस स्ट्रेटजी, मतलब हड़प्पा के जो लोग थे वो किस तरह से अपना आ, उनका मतलब उनका जो लाइफस्टाइल था या वो अपने लाइफ में क्या क्या काम किया करते थे, अपने जीवन जो यापन होता है, मतलब अपने जीवन को कैसे जीते थे, है ना। तो कौन कौन से ऑक्यूपेशन होते थे, तो वो एग्रीकल्चर किया करते थे, हंटिंग वगैरह भी करते थे। इसका मतलब ये कि जो भी हमें एक्सकवेशंस के दौरान प्रूफ मिले, किसके, सीड्स के प्रूफ मिले, हमें ग्रेन सीड्स मिली है ना, तो हमें अनाजों के बीजों के प्रूफ मिले और हमें कुछ एनिमल बोन्स भी मिली, जिससे पता चलता है कि वो लोग हंटिंग गैदरिंग किया करते थे, डोमेस्टिकेशन किया करते थे। तो ऐसे बहुत सारी चीजें मिली जिससे पता चलता है कि हड़प्पा के लोग प्लांट ईटर भी थे और क्या थे, एनिमल ईटर भी थे, यानी कि वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन वो दोनों ही थे। तो यही सब चीजें बताई गई है कि हमें एनिमल बोन्स किस किस के मिली, हमें मिली Sheep, goat, buffalo and pig की हमें बोन्स मिली। तो ये सारे के सारे डोमेस्टिक, जो डोमेस्टिकेट किया करते थे एनिमल्स को, तो वो था, मतलब पशुपालन किया करते थे। इसके अलावा हमें कुछ वाइल्ड स्पीशीज भी मिले, हमें कुछ जंगली जानवरों के भी बोन्स के प्रूफ मिले। इससे पता चलता है कि वो लोग उसको हंट करके उसको खाया करते थे। देन उसके बाद पता चला है कि Harappa hunted these animal themselves और the obtain meat from the other hunting community, bones and fish are the. तो इसके अलावा ये भी हमें बोन्स के फिश के भी, फिश बोन्स के भी हमें प्रूफ मिले। इससे पता चलता है कि वो लोग खाने में फिश को भी यूज किया करते थे। नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट क्या आ जाएगा? नेक्स्ट आएगा आपके पास सबसिस्टेंस स्ट्रेटेजी में एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी। अब वो क्या काम किया करते थे, तो मैंने बताया ना कि हड़प्पा के लोग एग्रीकल्चर भी किया करते थे। इस बात के प्रूफ हमें कैसे मिले हैं, तो हमें कुछ मिट्टी में दबे हुए कुछ ग्रेन्स के हमें प्रूफ मिले हैं, गेहूं वगैरह के, जिससे पता चलता है कि वो इन इन चीज़ों की क्रॉपिंग किया करते थे, एग्रीकल्चर करते थे। तो हड़प्पा के लोग जो है वो किस तरीके से इनकी जो एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी थी, एग्रीकल्चर करते थे, वहां पर बात करते हैं। तो रिप्रेजेंटेशन हमें इस तरह का एक बुल का हमें क्या मिला है, एक बुल का प्रूफ मिला है हमें, मिट्टी का खिलौना मिला है जो इस बुल की फॉर्म में था, है ना। तो इसमें क्या बताया गया है कि representation on the seal and the terracotta sculpture indicate that bull was known. तो बुल से वो लोग क्या थे, अवेयर थे, बुल को जानते थे। और बुल का यूज जो है, बुल को, बुल किसको कहते हैं, बैल को कहते हैं। तो इस बुल का यूज वो अपने खेतों को प्लो करने के, अपने फील्ड्स को प्लो करने, जोतने में उसको यूज किया करते थे। तो इस तरह के प्रूफ हमें, यानी कि प्लो और प्लोड फील्ड के प्रूफ हमें कहाँ से मिले, तो प्लो के यानी कि हलों के प्रूफ हमें मिले कहाँ से, चोलिस्तान और बनावली से। इसके अलावा अगर मैं बात करूं किसकी, कि जुते हुए खेतों के प्रूफ हमें कहां से मिले, जो कि एक दूसरे को क्या करते थे, राइट नाइन्टी डिग्री के एंगल पर एक दूसरे को बाइसेक्ट करते थे। दैट मीन्स कि उनके खेतों को ना इस तरीके से दो पार्ट में डिवाइड कर दिया जाता था और एक साल सेम ईयर में वो दो क्रॉपिंग किया करते थे। तो इस तरीके के प्लोड फील्ड हमें कहां से मिले, तो ये मिले हमें कालीबंगा से। कहां से मिले हमें, कालीबंगा से। नेक्स्ट हम मूव ऑन करते हैं। अब आते हैं हड़प्पा सिविलाइजेशन के सबसे फेमस सिटी पर, मोहनजोदारो पर। मोहनजोदारो के बारे में काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, साथ में हम मैप को भी देखते चलेंगे कि कहां पर क्या-क्या चीजें थी। तो मोहनजोदारो एक बहुत ही प्लान्ड अर्बन सेंटर था। आर्कियोलॉजिक डेजिग्नेट these the citadel. तो आर्कियोलॉजिकल ने, आर्कियोलॉजिस्ट ने हमें क्या सजेस्ट किया कि इस तरह का ये क्या था, पूरा का पूरा ये मोहनजोदारो का मैप लेआउट देख रहे हैं, ये मोहनजोदारो था। तो इसमें काफी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बनी हुई थी। तो देखो पहले इसको दो सेक्शन में बात करते हैं, तो इसको दो सेक्शन में डिवाइड किया गया था। फॉर एग्जाम्पल ये है आपका मोहनजोदारो, इसके वेस्टर्न साइड के अंदर यहाँ पर सिटाडेल था, ठीक है। सिटाडेल किसको कहते हैं, जो कि हाइट पर बना हुआ था लेकिन ये एरिया में छोटा था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं किसकी, आपके ईस्टर्न एरिया की, तो ये ईस्टर्न एरिया जो था जिसको कहा जाता है लोअर टाउन, जिसको क्या कहा जाता है, लोअर टाउन कहा जाता है। ये एरिया में बड़ा था लेकिन ये नीचाई पर बसा हुआ था। अब यहाँ पर मैं मैप में दिखा देती हूँ आपको कहाँ पर है।
तो ये पूरा का पूरा सेक्शन जो है वो सिटाडेल का है, ये पूरा का पूरा सेक्शन जो है वो सिटाडेल का है। सिटाडेल दैट मीन्स कि जो आपका वेस्टर्न वाला एरिया था, ये वो वाला, ये वाला, ठीक है, ये वाला एरिया है। अब इसमें क्या बताया गया था कि the lower town was walled, जो लोअर टाउन था उसको और दोनों को, जो अपर टाउन था, अपर टाउन किसको बोलते हैं, सिटाडेल को, लोअर टाउन था उसको निचला स्तर बोलते हैं, निचला भाग बोलते हैं। इन दोनों को ही जो है बड़ी-बड़ी दीवारों से प्रोटेक्ट किया होता कि कोई भी वाइल्ड एनिमल उनको नुकसान ना पहुंचाए, कोई भी अटैकर्स आए इनको मार ना दे, तो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए बड़ी-बड़ी वॉल से इन्होंने अपने आप को सुरक्षित किया हुआ था, ठीक है, ये बताया गया है। इसके अलावा, इसके अलावा बताया गया है कि इसमें जो है वो सेवन हंड्रेड, 700 के आसपास में इसमें वेल्स मिले, ठीक है। इसका ड्रेनेज सिस्टम भी बताया जो हम आगे बात करेंगे, राइट बच्चे। तो इसमें जितने भी बिल्डिंग्स के अंदर जो, जो भी मोहनजोदारो के अंदर घर वगैरह बने होते हैं, क्योंकि सिटाडेल में ना काफी बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स बनी हुई थी, उन बिल्डिंग्स के अंदर जो भी ईंटें यूज की जाती थी तो उनका स्टैंडर्डाइज रेशियो बताया गया है। तो उसका स्टैंडर्डाइज रेशियो कैसे बताया गया है कि ये जो इसकी लेंथ होती थी तो ये कितनी होती थी, 4 होती थी। इसकी जो ब्रेथ होती थी ये कितनी होती थी, ये 2 होती थी। इसकी जो ये हाइट होती थी ये 1 होती थी। तो आपको कैसे लर्न करना है, अनिल कपूर का गाना याद कर लेना, कौन सा, 1 2 का 4, 4 2 का 1, माय नेम इज लखन, ठीक है। तो ये याद करना है आपको 1:2:2:4। तो ये स्टैंडर्डाइज रेशियो है किसका, BRICS का, यानी कि उसकी लंबाई, चौड़ाई और मोटाई इतनी होती थी, ठीक है। नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे मोहनजोदारो के बारे में। अब हम आगे बात करेंगे। One of the most distinctive feature of the Harappan city, Harappan cities was the carefully planned drainage system. जो सबसे इसका दी बेस्ट फीचर माना जाता है वो ड्रेनेज सिस्टम माना जाता है। ड्रेनेज सिस्टम इनका ऐसे हुआ करता था, मतलब कि ये स्ट्रीट होती थी, स्ट्रीट के दोनों तरफ घर बने होते थे, यहाँ पर दोनों तरफ घर बने होते थे, इस साइड भी और इस साइड भी, ठीक है। ये कंपलसरी किया गया था कि घर की एक दीवार जो है वो स्ट्रीट के साथ में लगी होगी और इसी दीवार के साथ साथ में यहाँ पर नालियां बनाई जाती थी जिससे घरों का वेस्ट वाटर जो है यहाँ से निकल करके और दूर हॉल में उसको मेन हॉल के अंदर उसको ड्रेन कर दिया करते थे, तो गंदगी नहीं होती थी। उसके अलावा इनको क्या किया जाता था, इनको स्टोन स्लैब से या वुडन स्लैब से इनको कवर किया जाता था ताकि कूड़ा करकट इसके अंदर ना जाए और पा-, पानी जो है वो स्मूथली, अ, फ्लो करता रहे, रन करता रहे, ठीक है। और इस तरीके से होती थी। इनके जो घर होते थे, अ, रोड एंड द स्ट्रीट, तो ये रोड और स्ट्रीट जो होती थी वो क्या होती थी, ग्रिड पैटर्न पर, यानी कि रोड जो है एक दूसरे को बाइसेक्ट करते थे 90 डिग्री के एंगल पर, मतलब ये नाप तोल का हिसाब किताब जो भी मेजरमेंट होता था उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखते थे ये, ठीक है। तो सारी चीजें बहुत ही प्लान तरीके से बनी हुई थी। इनके जो घर होते थे वो ग्रिड पैटर्न पर बने होते थे। ग्रिड पैटर्न का मतलब होता है जैसे आप मोबाइल के अंदर अपनी फोटो गैलरी देखते हो ना तो फोटोज दिख जाते हैं सारी एक साथ में, उसी तरीके से इनका जो घरों का जो स्ट्रक्चर होता था तो वो एक जैसा होता था, जिसको कहा जाता है ग्रिड पैटर्न। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट बात करेंगे मोहनजोदारो और प्लान अर्बन सेंटर के अंदर डोमेस्टिकेट डोमेस्टिकेट आर्किटेक्चर, इनके घर कैसे होते थे, है ना, जो लोगों के घर होते थे वो किस तरह के होते थे, तो इनके घर इस तरीके के होते थे। तो कोई भी विजिटर जो जब भी आता था इनके बाहर से कोई भी आता था तो उनको डायरेक्ट व्यू अंदर का नहीं दिखता था कि कहाँ पर बेडरूम है, कहाँ पर ड्राइंग रूम है, कहाँ पर किचन है, कहाँ पर बाथरूम है, डायरेक्ट व्यू नहीं दिखता था। ये भूल भुलैया टाइप में बनाते थे, है ना, इस तरीके से। अब देखो डायरेक्ट व्यू यहाँ पर मान लीजिए ये इसका मेन गेट है, अब मेन गेट से आएगा तो अगर उसको ड्राइंग रूम में जाना होगा तो इस तरीके से वो घूमता घूमता जाएगा, तब जाकर वो ड्राइंग रूम में पहुंचेगा, है ना। तो ये क्या करते थे, इस तरीके का घर बनाते थे। इनके जो रूम्स होते थे उनके अंदर कोई विंडो नहीं होती थी, देर इज नो विंडो, कोई विंडो नहीं होती थी। Many were the centred on the country yard, और इनके बीच में ना एक खुला आंगन होता था, ठीक है। इनके घरों के बीच में एक स्पेस, खुला आंगन होता था जहां पर बहुत तरह की एक्टिविटीज जो है वो किया करते थे। खाना बनाने, खाना जो बनाया जाता था वो खुले आंगन में बनाया जाता था, चूल्हा वूल्हा रख करके, है ना, सारे लोग वहीं पर बैठकर खाना खाते थे। जब डे टाइम में, जब फ्री टाइम होता था तो उसमें वीविंग का काम किया जाता था और भी काफ़ी सारी एक्टिविटीज हुआ करती थी, ठीक है। तो इस तरीके का होता था। So there was the no window, तो इसमें कोई विंडो नहीं होती थी। हाँ, ये है कि बहुत ही रेयर केस ऐसे देखे गए हैं सीढ़ियों के, स्टेयर्स के, जो कि ऊपर जाने तक लगे होते थे। तो ऐसे बहुत ही कम हमें प्रूफ मिले हैं कि वो सीढ़ियां उन अपने घरों में बनाते थे ऊपर चढ़ने तक, तो इस तरीके कोई प्रूफ नहीं, मतलब 90% ऐसे घर मिले हैं जिसमें कोई हमें स्टेयर केसेस नहीं मिले। हाँ, 90, 90 क्या मैं कह सकती हूँ कि 99% ऐसे घर होते थे जिसमें कोई स्टेयर केसेस नहीं मिले थे, 1% था जिसमें कि इस तरह के प्रूफ मिले थे हमें स्टेयर के। नेक्स्ट आता है हमारे पास द सिटाडेल. अब हम यहाँ पर सिटाडेल की बात करते हैं तो सिटाडेल में क्या होता था, सिटाडेल में बड़ी बड़ी जो है बिल्डिंग्स, क्योंकि जो अमीर लोग होते थे वो सिटाडेल में ही रहते थे, है ना, जो ऊपरी भाग था जो कि वेस्टर्न साइड में था जिसमें बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनी हुई थी। अब एक बिल्डिंग तो कौन सी थी, एक बिल्डिंग ये थी जिसको ग्रेट ग्रेनरी कहा जाता है, यानी कि विशाल अनाज भंडार कहा जाता है। और दूसरा क्या हो जाएगा आपका, दूसरा हो जाएगा ग्रेट बाथ, ठीक है, दूसरा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ग्रेट बाथ, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ग्रेट बाथ। चलिए अब इन दोनों पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, ग्रेट ग्रेनरी की। तो ये एग्रीकल्चर किया करते थे, तो जितना भी सरप्लस ग्रेन होता था तो वो स्टोर करते थे, मतलब एक तरीके से ये वेयर हाउस था, स्टोर हाउस था, जहां पर वो ग्रेन को स्टोर किया करते थे। तो जब भी इनको प्रॉब्लम होती थी या फिर जब भी uh, ऐसा कुछ नेचुरल कैमिटीज आती थी तो वो ग्रेन यूज कर लिया करते थे। Now come on the rectangular take tank, जिसको कहा जाता है ग्रेट बाथ, ठीक है। ग्रेट बाथ को कैसे बनाया जाता था, ग्रेट बाथ को इस तरीके से बनाया जाता था कि ये एक रिलीजियस पर्पस से, ऐसा माना जाता है कि इसको एक रिलीजियस पर्पस से बनाया गया था, क्योंकि इसमें सभी लोग इकट्ठे होकर, बहुत सारे लोग इसमें बेदिंग किया करते थे, धार्मिक स्नान किया करते थे। ये रेक्टेंगुलर शेप का था। क्वेश्चन आता है कि किस शेप का था, रेक्टेंगुलर शेप का।
उसके अलावा इसमें जो ये बेदिंग वाला पॉइंट बनाया गया है इसको बर्न ब्रिक से बनाया गया था। बर्न ब्रिक का मतलब पकी हुई ईंटों से बनाया गया था। इस पर चारकोल और मोर्टार का लेप किया गया था। इसके नॉर्थ और साउथ साइड में क्या था, नॉर्थ और साइड साउथ साइड में इसके स्टेयर्स बने हुए थे, यानी कि इसमें नीचे उतरने के लिए साउथ, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, तो नीचे उतरने के लिए स्टेयर्स बने हुए थे। और इसके वेस्ट और ईस्टर्न साइड में यहाँ पर चेंजिंग रूम बने हुए थे, ठीक है, यहाँ पर क्या बने हुए थे, चेंजिंग रूम बने हुए थे। इसमें जो पानी फिल किया जाता था तो वो वेल से किया जाता था जो इसके पास में था, यहाँ से बकेट से इसे पानी फिल किया जाता था और फिर जब सब बेदिंग कर लिया करते थे फिर उसको ड्रेन कर दिया जाता था। इसकी भी एक दीवार जो थी वो स्ट्रीट के साथ में थी, तो वहां से उसको ड्रेन कर दिया करते थे, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम किस पे, ब्यूराइल्स पे। तो ट्रैकिंग द सोशल डिफरेंस. अब हमें ये कैसे पता चलेगा कि हड़प्पा के uh, लोग जो है थे वो अमीर भी थे गरीब भी थे, तो हमें ब्यूराइल्स से पता चलता है। ब्यूराइल्स का मतलब होते हैं डेड बॉडी। तो बहुत सारी डेड बॉडीज के साथ में हमें सिंपल मिट्टी के बर्तन मिले, जबकि कुछ डेड बॉडी के साथ में हमें ज्वेलरी वगैरह भी मिली। इससे पता चलता है कि वो लोग अमीर घर से बिलोंग करते थे और ये गरीब घर से बिलोंग करते थे। अच्छा, ये जो होते थे ये शवों को जलाते नहीं थे, डेड बॉडी को जलाते नहीं थे, बल्कि ये गड्ढों में गड्ढे खोद करके उसको दफना दिया करते थे, ठीक है। तो इस तरह का इनका प्रोसेस होता था। नेक्स्ट हम बात करेंगे किस पे, नेक्स्ट बात करेंगे हम सोशल ट्रैकिंग पे। आ, कुछ और भी ऐसे हमें प्रूफ मिले, कुछ और भी ऐसे हमें आर्टिफैक्ट्स मिले जिससे पता चलता है कि इनको अमीर लोग यूज किया करते थे। इसका एग्जाम्पल दिया है फिनेंस पोर्ट का। अब ये फिनेंस पोर्ट क्या होता है, ये एक ऐसा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस था जिसमें मेहनत ज़्यादा लगती थी, है ना, मतलब जिसके जिसको स्टफ जिसका स्टफ बनाने में मेहनत ज़्यादा लगती थी और इसमें चीज़ों को मिक्स किया जाता था। अब इसमें किन किन चीज़ों को मिक्स किया जाता था, तो इसमें तीन चीज़ों को मिक्स किया जाता था। एक तो क्या होती थी, सॉइल होती थी, ठीक है, एक क्या होती थी, सॉइल होती थी। फिर उसमें क्या किया जाता था, सिलिका को मिक्स किया जाता था, प्लस गम को मिक्स किया जाता था। इन तीनों को मिक्स करके एक स्टफ बनाया जाता था। उस स्टफ से इस तरह के पोट बनाए जाते थे। फिर उसको सनड्राइड किया जाता था। सनड्राइड करने के बाद, धूप में सुखाने के बाद जब वो सूख जाता था, फिर इस पर पेंटिंग वगैरह, चित्रकारी वगैरह किया करते थे। तो जब ये सूख जाने के बाद में जब इसकी स्पार्कलिंग होती थी, मतलब स्पार्कलिंग इन द सेंस कि धूप में चमक ये और भी ज्यादा पैदा किया करते थे, तो लोग क्या करते थे, इनसे अट्रैक्ट होते थे। लेकिन वही लोग अफोर्ड कर सकते थे जो लोग अमीर होते थे, जिनके पास जिनके पास पैसा वगैरह होता था, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे क्या, finding about the craft production. Chanhudaro, यहां से क्वेश्चन आता है कि चन्हूदारो जो है एक ऐसी साइट थी जिसमें कि सबसे ज्यादा क्राफ्ट प्रोडक्शन होता था। किस किस तरह का काम होता था यहाँ पर, तो यहाँ पर बीड मेकिंग होती थी, शेल कटिंग होती थी, मेटल वर्किंग होती थी, seals मेकिंग होती थी और वेट मेकिंग होती थी। तो ये इतने सारे काम चन्हूदारो में किए जाते थे। उसके बाद यहाँ पर the variety of the material, तो जो भी क्राफ्ट प्रोडक्शन होता था तो उसमें मोती मन के बनाए जाते थे, ये सारी चीज़ें उसमें इस तरह से की जाती थी। तो उसमें मेटल वर्क भी किया जाता था, जैसे कि आप देख रहे हो कि ये इस तरीके से बीड्स बना करके और इनके होल के पास ना ये क्या करते थे, इस तरह की मेटल की रिंग चढ़ाया करते थे, मतलब उसको इंसर्ट किया करते थे ताकि जब भी कोई उसको वेयर करे तो उसको पिंच ना करे। तो इस तरह का काम किया करते थे, ठीक है। उसके बाद स्पेशलाइज्ड ड्रिल, अब इसमें जो होल करने का काम होता है, ये बीड्स वगैरह में जो होल होता है वो जो है वो कहाँ पर किया जाता था? चन्हूदारो, लोथल और धोलावीरा के अंदर यहाँ पर किया जाता था। नागेश्वर और बालाकोट वर स्पेशलाइज। नागेश्वर और बालाकोट जो है वो क्या थे? ये दोनों के दोनों कोस्टल एरिया थे, ये दोनों के दोनों कोस्टल एरिया थे। और यहाँ पर जो है इनको क्या किया जाता था, नागेश्वर बालाकोट कोस्टल एरिया थे तो और यहाँ पर क्या मिलता था, शेल्स ज़्यादा मिला करते थे, क्योंकि जो कोस्टल एरिया होंगे समुद्र के निकट होंगे तो वहाँ पर शेल्स पाए जाएंगे, सिपियाँ पाई जाएंगी, जिससे कि वो लोग उनको क्राफ्ट प्रोडक्शन में यूज़ किया करते थे। इसके अलावा आ, क्या था, specialised centre were making the shell object including the bangles, ladles and inlay. Next हम मूव ऑन करेंगे। नेक्स्ट क्या कहता है, identify the centre of the craft production. तो ये इस तरह का क्राफ्ट प्रोडक्शन का काम जो है वो कहाँ किया जाता था, ये कैसे पता चला? क्योंकि ऐसे कुछ साइट्स हमें ऐसे मिली जहां पर हमें छोटे छोटे माइक्रोबीड्स मिले। माइक्रोबीड्स का मतलब होता है छोटे छोटे मोती मनके मिले कि वहां पर बैठकर वो काम किया करते थे। कैसे पता चला? क्योंकि जो छोटे छोटे पीसेस थे वो क्या करते थे, उनको जमीन में ही छोड़कर चले जाते थे, और जो बड़े बड़े पीसेस थे उनको क्या करते थे, उनको बड़े पीस को दूसरे ऑब्जेक्ट बनाने के लिए उनको यूज कर लिया करते थे। तो जितने भी छोटे छोटे पीसेस थे वो हमारे आर्कियोलॉजिस्ट को मिले, इससे पता चलता है कि वो लोग वहां बैठकर काम किया करते थे। ठीक है, यही सब चीजें इसमें बताई गई है। नेक्स्ट पर करेंगे strategies for procuring the material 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 from the subcontinent and the beyond. अगर मैं बात करूं कि कौन सा मेटल, कौन सी मेटल कहां से लाई जाती थी, तो यहां पर हम थोड़ा सा इस पर बात करेंगे। तो अगर मैं बात करूं किसकी, बात करूं आपकी शोरतुगई, ठीक है, बात करूं अगर मैं किसकी, शोरतुगई की, तो शोरतुगई से क्या मंगवाया जाता था, लापिस लाजुली। ठीक है, शोरतुगई कहां पर है, अफगानिस्तान के अंदर। ठीक है, अफगानिस्तान के अंदर। तो शोरतुगई से लापिस लाजुली, लापिस लाजुली, तो ये क्या होता है, एक ब्लू कलर का स्टोन होता है। ठीक है, ब्लू कलर का स्टोन होता है जो कि शोरतुगई अफगानिस्तान से लाया जाता था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं किसकी, कॉपर की, तो ये कॉपर कहां से लाते थे, खेतरी से। कहां से लाते थे, खेतरी। खेतरी कहां पर है, राजस्थान के अंदर। तो राजस्थान के खेतरी से कॉपर को लाया जाता था, ठीक है, जिससे कि वो मेटल वर्क किया करते थे। उसके अलावा अगर मैं बात करूं किसकी, गोल्ड की, तो गोल्ड साउथ इंडिया से, गोल्ड साउथ इंडिया से, फॉर एग्जांपल कर्नाटका हो गया। इसके अलावा इसके अलावा जैसे आपका था कार्लेनियन, कार्लेनियन, कार्लेनियन क्या होता है बच्चे, कार्लेनियन जो है एक रेड कलर स्टोन होता है। ठीक है, एक रेड कलर का स्टोन होता है, वो कहाँ से मंगवाया जाता था, वो मंगवाया जाता था लोथल से। वो कहाँ से, लोथल से। और अभी बालाकोट, और मैंने बताया आपको बालाकोट और यह जो आपका नागेश्वर है, यहाँ से शेल्स मंगवाए जाते थे। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, right. Another strategy for procuring the material, raw material may have been sent to expedi uh, expeditions uh, which established the communication with the local.
कम्युनिटीज। और जो आसपास में मिल जाते थे तो वहां से ले लिया करते थे। किसी मेटल, कोई मेटल अगर उनको आसपास में नहीं मिलती थी तो वो अदर कंट्री से यानी कि दूर दराज के देशों से भी उनके ट्रेडिंग रिलेशन से तो वहां से ले लिया करते थे। अब हम बात करेंगे किसकी, contact with the distant land, यानी कि किस कंट्री के साथ में उनके ट्रेडिंग रिलेशन से। तो इसका बेस्ट एग्जांपल बताया गया है मेसोपोटामिया का, क्योंकि मेसोपोटामिया की सील हमें हमें यहाँ से मिली, साउथ इंडिया से मिली। इससे पता चलता है कि लोगों का व्यापारिक संबंध जो है वो किससे था, मेसोपोटामिया से। और मेसोपोटामिया में हमें हड़प्पा की सील मिली, मोहरें मिली, इससे पता चलता है कि दोनों के ट्रेडिंग रिलेशंस हुआ करते थे। और ये हड़प्पा सिविलाइजेशन और मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन एक, दू-, एक दूसरे की कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन है। यही सब चीजें इसमें बताई गई हैं कि मेसोपोटामिया के एक डिटेबल टेक्स्ट से जो कि थर्ड मिलेनियम बीसी में लिखा हुआ था, उसमें क्या बताया गया है कि उनके यहाँ पर जो कॉपर आता है वो मगन से आता है। तो उन्होंने रिकॉर्ड बुक में वो लिखा हुआ था कि उनके यहाँ मगन से कॉपर लाया जाता है, और मगन जो है वो शायद ओमान का नेम था। और ये मगन और ओमान देख रहे हो ना, ये इंडिकेट कर रहे हैं किसके, इंडिया के खेतरी हो, जहां से कॉपर बेस्ट क्वालिटी का तब भी माना जाता था और आज भी माना जाता है। तो ओमान जो था वो किसका नाम था, मगन का ही नाम था। Other archaeologist find the including the Harappan seals, तो दूसरे आर्कियोलॉजिस्ट ने फाइंड किया कि हड़प्पा की seals, weight, dies and the beads which suggested contact with the region named Dilmun. तो वहां दिलमुन से हमें हड़प्पा की ये ये चीजें मिली। अब ये दिलमुन क्या है, दिलमुन बहरीन आयरलैंड का एक क्या है, Dilmun probably the Ireland of Bahrain. ये बहरीन का क्या है, बहरीन का ये आयरलैंड है जिसको दिलमुन कहा जाता है। मगन और मेलुहा दोनों ही हड़प्पा की साइट हैं, क्योंकि इससे पता चलता है कि हड़प्पा के लोगों का ट्रेडिंग रिलेशन जो है वो मेसोपोटामिया से भी था। नेक्स्ट अब बात करते हैं seals और सीलिंग वगैरह पर। Seals, seals, script and weight. तो हम यहाँ पर सील और सीलिंग की बात करेंगे। सील का मतलब होता है मोहरे, सील का मतलब क्या होता है, मोहरे, और सीलिंग का मतलब होता है पैकिंग। सीलिंग का मतलब होता है क्या, पैकिंग। हड़प्पा के लोग जिस जो भी बिजनेस में जो भी मर्चेंट होता था, व्यापारी होते थे, तो वो ट्रेड कैसे किया करते थे, है ना। अगर मान लो उनको किसी दूसरे पर्सन के पास कोई चीज़ पहुंचानी होती तो वो कैसे पहुंचाते थे। फॉर एग्जांपल मान लो आपका सील ही है या कोई भी वैल्यूएबल आइटम है या फिर वैल्यूएबल मटीरियल जो मेटल्स वगैरह होती थी वो होती थी, तो वो क्या करते थे, सील हो गई मोहरे, तो ये क्या करते थे, एक बैग के अंदर कोई भी सील भर दिया करते थे या कोई भी जो भी कॉस्टली आइटम होता था उनको भर दिया करते थे। तो इनकी पैकिंग कैसे करते थे, उसी को सीलिंग कहा जाता है। इसकी पैकिंग के लिए क्या करते थे, इसके माउथ पर ना गीली मिट्टी लगा दिया करते थे, रैप करके उसको गीली मिट्टी से उसको अच्छी तरह से कवर कर दिया जाता था। फिर गीली मिट्टी पर जो भी सेंटर होता था वो अपनी स्टैंप उस पर लगा दिया करता था। फिर इसको दो तीन दिन से धूप में सुखाया जाता था। फिर उसके बाद अपने किसी वेलविशर को, जो भी उस, किसी पर विश्वास करता है तो उसको दे करके और वो पर्टिकुलर उस पर्सन के पास उसको सेंड करवाता था। तो अगर तो मान लो बीच में अगर किसी ने उसको खोलने की कोशिश की तो उसकी चोरी पकड़ी जाती थी, क्योंकि सेम वैसे ही उसको रैप अप नहीं कर सकते थे, ना ही उस टाइम में इतनी जल्दी स्टैंप होती थी कि फटाफट से आज की तरह जाकर बनवा लाए, इस तरह का सिस्टम नहीं होता था। तो कहने का मतलब ये, फिर उसको दोबारा वो काम नहीं दिया जाता था, एक तरीके से उसने चीटिंग कर दी अपने ऑनर के साथ में, है ना। तो दोनों समझ में आ गए। सील का मतलब होता है मोहरे, लॉन्ग डिस्टेंस के लिए वो लोग seals का यूज किया करते थे और सीलिंग पैकिंग को करते बोलते हैं, जो मैंने अभी बताया है। इसकी जो भी आप ये देख रहे हो ना, इस पर जो भी कुछ आप देख रहे हो इस तरीके का एनिमल बना हुआ है, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, तो इस यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है हमें नहीं समझ में आया, इसीलिए इसको एक एनिग्मेटिक स्क्रिप्ट बोला जाता है, एक उलझन भरी, एक उलझी उलझी सी स्क्रिप्ट बोला जाता है, क्योंकि सिंबल्स की फॉर्म में लिखते थे, सिंबल्स का क्या मीनिंग होता था तो नहीं पता चला, तो ये लोग तो वही जानते थे। फॉर एग्जाम्पल कि बहुत सारे हमें ऐसी चीजें मिली, बहुत सारे हमें ऐसे सरफेस एरियाज मिले जहां पर इस तरह के हमें साइंस मिले हैं। तो most of the inscription short and the longest, बहुत सारे हमें छोटे छोटे इंस्क्रिप्शंस मिले uh, जिन पे कुछ ना कुछ सिंबल्स की फॉर्म में लिखा हुआ था, और जो हमें सबसे बड़ा मिला उसमें 26 साइन थे, और वो इतने छोटे थे, वो इतने छोटे थे कि उनको ठीक से पहचाना भी नहीं जा सकता था कि उस पर क्या लिखा है। हड़प्पा के लोग जो है, एक उन्होंने यहाँ पर कुछ सिंबल इंसर्ट कर दिया, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो एक लाइन में नहीं लिखते थे, है ना। और वो क्या करते थे, उनका जो लिखने का तरीका था वो राइट से लेफ्ट की तरफ होता था, राइट से लेफ्ट की तरफ होता था। Many just too many sign somewhere between the, कहीं कहीं पर हमें फोर थ्री सेवेंटी फाइव से लेकर फोर हंड्रेड तक के हमें साइन मिले, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं, नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट कहता है end of the Harappa civilization. अब जब ये इतनी अच्छी तरीके से चल रही थी, इतनी फ्लरिश थी, सभी लोग अपना मजे में रहते थे, कोई गवर्नमेंट नहीं थी, है ना, सभी लोग अपना मजे में रहते थे। अच्छा, कहीं भी हमें बैटल के प्रूफ नहीं मिले, कहीं भी हमें वेपन्स के प्रूफ नहीं मिले, कहीं भी हमें अटैकर्स के कोई प्रूफ नहीं मिले। इससे पता चलता है कि वो लोग सुख शांति सुख शांति से रहा करते थे। लेकिन क्या ऐसा कारण था जिसकी वजह से ये एंड हो गई, तो इसके बहुत सारे रीजंस माने जाते हैं। तो एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि 1800 के अंदर क्या होता है, चोलिस्तान के अंदर ना कुछ नेचुरल कम्युनिटीज आ जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल बारिश हो गई, क्योंकि ये रिवर के पास में तो लोकेटेड थी, तो रिवर वाटर जो है वो रेज हो जाता था, है ना, उसका लेवल अप हो जाता था, तो आसपास के गांव में पानी भर जाता था, चोलिस्तान में भर गया होगा, जिससे कि लोग वहां से भाग करके और कहां पर आ गए, वहां पर आ गए आपके हरियाणा, गुजरात और वेस्टर्न उत्तर प्रदेश के अंदर। अब यहाँ पर उनकी पॉपुलेशन बढ़ गई और उधर की खाली हो गई, वो बिल्कुल खत्म हो गया।
तो अब लोगों के सोर्सेज कम पड़ने लगे, खाने के लिए कमी पड़ने लगी, ठीक है, बाकी रिसोर्सेज से उनके कमी पड़ने लगी, तो धीरे धीरे लोग जो है कमी की वजह से मारे जाने लगे। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे रीजन बताए गए, क्लाइमेट चेंजेस की वजह से भी बताए गए, क्योंकि डिफॉरेस्टेशन हो रही थी, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा था, जिसकी वजह से वो बर्दाश्त नहीं कर पाए और धीरे धीरे जो है वो डेड होते चले गए। डिफॉरेस्टेशन हो रहा था, एक्सेसिव फ्लड, बार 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 फ्लड आ रही थी क्योंकि रिवर के पास लोकेटेड थे। उसके अलावा shifting and the drying up, rivers सूख गई थी जहाँ से वो फिशिंग किया करते थे, पानी वगैरह की एक्टिविटीज़ किया करते थे, अपने खेतों की इरिगेशन किया करते थे, तो वहाँ पर ना वो धीरे धीरे वो नदियाँ जो है वो सूखने लगी और सूखने की वजह से ना तो वो सिंचाई कर पाए और ना ही वो फिशिंग कर पाए, तो इस वजह से भी वो लोग मारते चले मारे चले गए, ठीक है। अच्छा, बहुत सारी ऐसी साइट थी जो कि जो क्या थी, सेमी एरिड जोन थी, ठीक है। सेमी एरिड जोन का मतलब होता है सेमी एरिड जोन में वो लोकेटेड थी। सेमी एरिड जोन का मतलब होता है जहां पर बारिश बहुत कम होती है और लोगों ने अपने फील्ड्स को इरिगेट करने के लिए नहरें वगैरह भी बनवाई थी। और नहरों के प्रूफ हमें कहाँ मिले, कैनल्स के प्रूफ हमें कहाँ से मिले, तो कैनल के प्रूफ हमें मिले शोरतुघई से। कहाँ से मिले हमें, शोरतुघई से, ठीक है। शोरतुघई कहाँ पर है, अफगानिस्तान के अंदर है। क्लियर बच्चा? चलिए नेक्स्ट बात करते हैं किसकी, seals, स्क्रिप्ट एंड वेट की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम वेट की बात करते हैं। तो इनके वेट जो है वो क्यूबिकल फॉर्म में होते थे, ठीक है। इनके ऊपर कोई मार्किंग नहीं होती थी, देखो देख रहे हो ना, तो यहाँ पर वन के जी, टू के जी, फाइव के जी, टेन के जी, इस तरह की कोई मार्किंग नहीं होती थी। और क्यूबिकल फॉर्म में होते थे सिर्फ अजप्शन के बेस पर कि भाई ये टू फिफ्टी ग्राम का है, ये वन के जी का है, टू के जी, तो ये अंदाजे से ही लगा थे। इसके अलावा इनके पास बैलेंस भी होता था, तराजू भी होती थी, जिससे कि वो लोग नापतोल किया करते थे। Metal scale pan have been found, तो ये मेटल स्केल, ये जो आप देख रहे हो ना, इस तरह की बैलेंस देख रहे हो, तो ये भी हमें मिला है, ठीक है। अब आपको बताना है, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है कि हमें ये जो मेटल स्केल पैन था ये कहाँ से मिला, ठीक है। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है। अच्छा, जो इनके जो छोटे छोटे वेट्स होते थे ना बच्चे, तो वो क्या होते थे, one two four eight six thirty two. कहने का मतलब the lower domination of the weight were binary. तो जो छोटे छोटे वेट्स होते थे, बाट होते थे जिसके, तो वो होते थे इस फॉर्म में, ठीक है, उनके मतलब इस फॉर्म में हुआ करते थे, तो ये डबल होते थे, ठीक है। वाइल द हायर, और जो बड़े बड़े होते थे वो इस टाइप के होते थे, ठीक है, बड़े बड़े होते थे वो इतने इतने के वेट होते थे, ठीक है। और जो ज्वेलरी वगैरह के लिए मेजरमेंट यूज़ किया करते थे, बाट वगैरह यूज़ करते थे, वेट यूज़ करते थे, तो वो छोटे छोटे होते थे। तो इससे पता चलता है कि वो लोग ज्वेलरी के लिए छोटे छोटे वेट, आज भी तो वही करते हैं ना कि हम गोल्डस्मिथ के पास जाते हैं, चेन लेनी है, अंगूठी लेनी है, कुछ भी लेना है, तो उसके पास बहुत छोटे छोटे होते हैं, क्योंकि ग्राम्स में होता है, किलो में तो नहीं होगा ना। कोई ये थोड़ी कहेगा कि मुझे दस किलो सोना दे दो, नहीं भाई, इतना नहीं होगा। छोटे छोटे वेट्स जो होते थे, जो बाइनरी फॉर्म में यूज़ किए जाते थे, तो वो ये बाइनरी फॉर्म थी, और ये क्या थी, ये डेसिमल फॉर्म होती थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे। नेक्स्ट क्या कहते हैं, नेक्स्ट कहता है आपके पास There were the ancient authority, तो there are indication of the complex decision being taken the implement in the Harappa society. ठीक है, अब यहाँ पर एक बहुत उलझन पैदा हो जाती है हमारे आर्कियोलॉजिस्ट और हिस्टोरियन के लिए कि वहां पर क्या हड़प्पा सिविलाइजेशन में कोई रूलर था, था तो वो कौन था, इस बात के कहीं पर हमें प्रूफ नहीं मिले। इससे ये पता चलता है कि कोई पर्टिकुलर रूलर था ही नहीं जो इस पूरी सिविलाइजेशन को रूल करता हो। ठीक है, so large building mount the Mohenjodaro labelled as the play the palaces by the archaeologist. तो हमें सिटाडेल के अंदर और जो भी अलग-अलग साइट से हमें सिटाडेल मिला तो उसमें बहुत बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स मिली, उनमें पैलेसेस भी होते थे जिसमें हाई अथॉरिटी रहा करती थी। इससे पता चलता है कि हाई अथॉरिटी तो थी जो कि हमें अलग-अलग साइट से इस तरह की प्रिस्ट किंग की मूर्तियां मिली है। ठीक है, तो ये अकेला कोई रूलर नहीं था, ऐसे बहुत सारे ऐसे मतलब हेड आप लगा सकते हो, जैसे इंडिया है, तो इंडिया क्या है, पूरी एक कंट्री है। ठीक है, कंट्री के अंदर स्टेट्स हैं, तो ऐसे बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट है, है ना, स्टेट गवर्नमेंट है। तो इसी तरीके से अलग-अलग स्टेट की अपनी एक अलग गवर्नमेंट होती थी, आप, आप हेड कह सकते हो, क्योंकि इस तरह का जो एक प्लांट सिस्टम देख रहे हो ना, तो वो किसी अथॉरिटी के अंडर में ही करवाया जाता है। अब अथॉरिटी ने कह दिया कि आपका घरों का स्ट्रक्चर इस तरीके से होगा, अथॉरिटी ने कह दिया कि आपको नालियां इस तरीके से बनाई गई, तभी तो जाकर के लोग ऐसा करेंगे ना, वरना तो मेसोपोटामिया की तरह लोग जो हैं वो टेढ़ी मेढ़ी गलियों में रहेंगे, मतलब उनकी टेढ़ी मेढ़ी गलियां होती थी, घरों का स्ट्रक्चर कोई ऊंचा कोई नीचा कोई टेढ़ा कोई मेढ़ा ऐसा होता था। तो कोई ना कोई तो अथॉरिटी रही होगी जिसके बिहाफ पर उन्होंने उसके रूल्स को माना होगा और इस तरीके से उनका प्लान सिस्टम जो है वो चलता था। नेक्स्ट, नेक्स्ट कहते हैं डिस्कवरिंग द हड़प्पा सिविलाइजेशन। अब यहाँ पर जो आपकी भी कंफ्यूजन होगी ये कि मैम कनिंघम की कंफ्यूजन क्या थी, ये आज तक हमें समझ नहीं आया। सिंपल सी लैंग्वेज में समझाती हूँ। देखो मैं हूँ, मेरे पास दो बच्चे आते हैं, एक बच्चा कहता है कि मैडम मेरी, मेरा आंसर ठीक है, एक बच्चा कहता है नहीं मैडम मेरा आंसर ठीक है, दोनों अपने अपने प्रूफ के साथ आते हैं। अब यहाँ पर मेरी कंफ्यूजन हो जाती है, ये आंसर तो इसका भी ठीक है, आंसर तो इसका भी ठीक है, तो मुझे दोनों को ही ठीक मानना पड़ेगा क्योंकि दोनों के आंसर सही हैं। ठीक है, यही सेम सिस्टम जो है कनिंघम के साथ भी होता है, यही सेम प्रॉब्लम। तो डायरेक्टर जनरल थे कौन, फर्स्ट एएसआई थे, first director general of ASI, that means की आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिनका नाम था अलेक्जेंडर कनिंघम। तो अलेक्जेंडर कनिंघम को फादर ऑफ आर्कियोलॉजी भी कहा जाता है, है ना। तो दो क्वेश्चन हो गए, ये फर्स्ट इंडिया, ये first director general of ASI थे और इनको आर्कियोलॉजी के फादर भी कहा जाता है। इनको एक Chinese, Chinese Buddhist pilgrimage text मिलता है, मतलब चाइनीज, चाइनीज ट्रैवलर कोई इंडिया में आया होगा, कब से कब आया, तो वो आया था फोर्थ सेंचुरी से सेवन सेंचुरी के बीच में आते रहे होंगे। तो उन्होंने साइट्स को, अलग-अलग साइट्स को विजिट, विजिट किया, इंडिया की अलग-अलग साइट को, मतलब अलग-अलग जगहों पर गए। देन उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जब ये साइट्स जो जब उन्होंने विजिट की तो जो भी उन्होंने एक्सपीरियंस गेन किया उनको अपनी बुक में लिख दिया। अब वो बुक जो थी वो कनिंघम को मिल जाती है। अब कनिंघम को मिल जाती है तो एक तो इसमें जो चीज लिखी हुई थी कनिंघम को उसको मानना पड़ा क्योंकि सबसे पहले उनको वही बुक मिली थी।
इसके अलावा हमारे जो हड़प्पा, जो हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट थे या जो हिस्टोरियन थे, उन्होंने कनिंघम को कुछ और बताया कि भाई ये देखो, ये प्रूफ के साथ हम इसको आपको बताते हैं कि ये चीज सही है और जो उस बुक में लिखी हुई है वो गलत है। गलत तो हालांकि नहीं कहा, बट उन्होंने भी प्रूफ के साथ उसको दिखाया, ठीक है। Site like the Harappa in which was the not part. अब वो जो उनको बुक मिली थी उनमें बताया गया कि हड़प्पा नामक जो शहर है वो सबसे पहला शहर नहीं है, ऐसा लिखा हुआ था बुद्धिस्ट टेक्स्ट बुक में, है ना। तो चाइनीज के जो बुक थी उसमें लिखा हुआ था कि हड़प्पा जो है ऐसी पहली साइट नहीं है, इससे हो सकता है पहले भी कोई और साइट रही हो, लेकिन एक्सकवेशंस के दौरान ही सबसे पहले वहीं पर एक्सकवेशंस हुई थी, इसीलिए इसको हड़प्पा का नाम दे दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर कनिंघम की कंफ्यूजन क्या थी, एक तो उनको जो बुक मिली वो, और दूसरी क्या थी जो हमारे आर्कियोलॉजिस्ट उनने उनको बताया कि ये चीजें सही हैं और ये इस तरीके से लागू होती हैं। तो यहाँ उनकी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। फिर बाद में बहुत सारी रिसर्च करने के बाद ये कंफ्यूजन दूर हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट हम मूव ऑन करेंगे। नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट कहता है डिस्कवरिंग द हड़प्पा सिविलाइजेशन। अब हड़प्पा सिविलाइजेशन की डिस्कवरी कैसे हुई, न्यू ओल्ड सिविलाइजेशन, ये एक लोगों के लिए नहीं थी लेकिन ये बहुत पुरानी भी थी। अभी तक हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में किसी को नहीं पता था। दुनिया के तीन सिविलाइजेशन के बारे में पता था जो कि ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन कही जाती है। फर्स्ट क्या थी, मेसोपोटामिया। फर्स्ट क्या थी, मेसोपोटामिया। सेकंड क्या थी आपकी, सेकंड थी चाइनीज सिविलाइजेशन। सेकंड क्या थी, चाइनीज सिविलाइजेशन। थर्ड थी कौन सी, इजिप्ट सिविलाइजेशन। कौन सी थी, इजिप्ट सिविलाइजेशन। तो अभी तक दुनिया को इन तीन सिविलाइजेशन के बारे में ही पता था, लेकिन जॉन मार्शल जब एएसआई बनते हैं 1924 के अंदर, डायरेक्टर जनरल ऑफ एएसआई बनते हैं, तो इन्होंने सबसे पहले अनाउंस किया कि इस तरह की एक नई सभ्यता के बारे में हमें पता चला है, नई सिविलाइजेशन के बारे में पता चला है, जो इन तीनों की, खास करके मेसोपोटामिया की कंटेम्प्रेरी सिविलाइजेशन मानी जाती है, जो इतनी पुरानी है, हो सकता है कि इनसे भी पुरानी हो, ठीक है। तो ये सबसे पहले अनाउंस करने वाले कौन थे, जॉन मार्शल थे। फिर उसके बाद John Marshall extended to excavate along the regular horizontal unit, measured the uniformly throughout the mound, ignoring the stratigraphy, ignoring the stratigraphy of the site. This meant that the artifacts recovered from the same unit were grouped together. अब वो क्या करते हैं, अपनी पूरी टीम के साथ वहां पर जाते हैं और स्टेटोग्राफी के थ्रू क्या करते हैं, चीजों का पता। अभी स्टेटोग्राफी क्या होता है, स्टेटोग्राफी होता है कि कोई भी चीज हमें मिट्टी में इतनी इतनी नीचे दबी हुई मिली है, यहाँ पर मिली है या यहाँ पर मिली है, तो जब उसको निकाला जाता है तो उस पर मिट्टी लगी होती है, तो फिर उसकी स्टडी की जाती है, जिसको कि क्या कहा जाता है, स्टेटोग्राफी कहा जाता है। देन उसके बाद क्या आता है, नई टेक्निक लागू की जाती है कि ये तो बहुत ही पुराना जो है वो तरीका हो गया है, तो अब साइंटिफिक तरीके से चीज़ों का पता लगाया जाने लगा। फॉर एग्जाम्पल कि पहले क्या किया जाता था, लेबर को ले जा करके और फिर खुदाई की जाती थी, तो काफ़ी सारा टाइम कंज्यूम होता था, लोगों को हेल्थ इश्यूज भी होते थे, गर्मी सर्दी में वो लोग लगे रहते थे, है ना, और नीचे जो है वो बहुत हीट निकलती थी, तो लोगों को इस तरीके से हेल्थ इश्यूज होने लगे। अब जो है आर ई एम व्हीलर ने क्या किया, इसको साइंटिफिक तरीके से इसको चीज़ों का पता लगाने की के बारे में एक अपनी सजेशन दी। So they they are using the scientific techniques including the surface exploration to recover the traces and the clay. तो इस तरीके से अगर मशीनों से वो चीजें निकाली जाएगी तो वो सही रहेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रॉब्लम पीसिंग टुगेदर। अब हमारे आर्कियोलॉजिस्ट और हिस्टोरियन को किस तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी हड़प्पा की एक्सकवेशंस के दौरान। तो आ, सबसे पहले तो हम इस पे बात करेंगे कि हड़प्पा की जो स्क्रिप्ट थी वो एनिग्मेटिक थी, है ना। दूसरी बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा उनको प्रॉब्लम आई वो थी हड़प्पा के लोग किसको आ, जो है वर्शिप किया करते थे, है ना, क्योंकि कहीं पर हमें टेम्पल के प्रूफ नहीं मिले। हड़प्पा सिविलाइजेशन में इतना इतना बड़े लेवल पर एक्सकवेशन की गई, इतने बड़े लेवल पर चीज़ों का पता लगा, लेकिन कहीं पर भी हमें टेम्पल के प्रूफ नहीं मिले और ना ही टेम्पल में कोई रखी हुई मूर्तियाँ मिली, है ना, क्योंकि टेम्पल ही नहीं थे तो उनके अंदर मूर्तियाँ भी नहीं थी। हाँ, इतना पता चला है कि अलग अलग साइड से मदर गॉडेस की मूर्तियां मिली, पशुपति सील, पशुपति शिव की जो मूर्तियां हैं वो सील के अंदर डिपिक्टेड हुई मिली। इससे पता चलता है कि वो लोग हो सकता है इनको वर्शिप करते हों। फायर अल्तार्स मिले तो इससे पता चलता है कि वो लोग धर्म वर्म तो करते थे, मतलब हवन वगैरह करते थे, पूजा पाठ में विश्वास तो रखते थे, लेकिन किस गॉड या गॉडेस की। तो हमें गॉडेस की मूर्तियां मिली है, हमें क्या मिले, पशुपति शिव की मूर्तियां मिली है जो कि डिपिक्टेड हुई है seals के अंदर। और साथ साथ में ये लोग क्या करते थे, नेचर की पूजा किया करते थे। किसकी करते थे ये, नेचर को वर्शिप किया करते थे। अगर मैं नेचर की भी बात करूं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, जैसे पीपल ट्री आ गया, ठीक है, जैसे पीपल ट्री आ गया, जैसे तुलसी आ गई, ठीक है, यहाँ पर जैसे सन हो गया तो सन को वर्शिप करते थे, मतलब सन देवता सूर्य देवता हो गए, ठीक है, मून की करते थे। तो इस तरीके से ये लोग प्रकृति की पूजा किया करते थे, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट करते हैं one simple principle classification in these term the material such as the stone clay. तो हमें इस तरह के बहुत सारे मटेरियल्स uh, के ऑब्जेक्ट्स मिले, है ना। So the second is that, अब यहाँ पर सेकंड की बात करते हैं the term. देखो वन सिंपल प्रिंसिपल क्लासिफिकेशन, तो एक तो इसको हम दो चीजों में कैटेगराइज करते हैं। एक तो हम जो चीजें हमें मिली, मेटल्स की चीजें मिली, हम उनको एक साइड में रखते हैं। दूसरी जो हमें मिली वो क्या थी, दूसरी हमें मिली कि in the term of the function the archaeologist have to decide the whether for the intense artifact is a tool और द ऑर्नामेंट और द बोथ. तो हो सकता है कि ये चीजें for some time meet to ritual, तो ये जो भी चीजें मिली हो सकता है इसको रिचुअली फॉलो करते हो। जैसे कोई भी फेस्टिवल आता है तो हम अलग तरीके से हमारा ड्रेसिंग सेंस होता है, मतलब ये जो है इस फेस्टिवल के लिए है और ये ये मतलब एक अच्छी तरह से हम रेडी होते हैं ना, तो फेस्टिवल जो ओकेजन्स होते हैं उसके अंदर तो ये जो चीजें मिली तो अजप्शन के बेस पर माना जाता है कि ये लोग रिचुअली इनको जो है यूज किया करते थे। Sometime the archaeologists have to take the resources direct, uh, indirect the evidence for instance through there are the traces of the cotton. अब हम दूसरी चीजों को रखते हैं दूसरी साइड में, ठीक है, जो कि हमें जैसे क्लोथ्स के पीस मिले जो कि डीकम्पोज हो चुके हैं, लेकिन हमें कहीं ना कहीं इसके भी प्रूफ मिले कि वो लोग जो है कॉटन क्लोथ्स को वियर किया करते थे। इसके प्रूफ हमें कहाँ से मिले? एक छोटा सा कॉटन क्लोथ्स का पीस मिला जिस जो कि प्रिंटेड था, तो वो प्रिंट से भी अवेयर थे कि ऐसे प्रिंट होता है, कहीं ना कहीं से तो होता होगा ना। तो ये सारी चीजें हमें मिली। तो find about the clothing we have to depend on the indirect evidence including the depiction of the sculpture. और कुछ चीजें हमें स्कल्पचर्स के uh, जो है डिपिक्टेड मिली, स्कल्पचर्स में मेंशन की हुई मिली, तो इससे पता चलता है कि वो लोग इन इन चीज़ों का यूज़ किया करते थे। फॉर एग्जाम्पल कि आपका मैंने अभी बताया पशुपति वो हो गया, शिव हो गया, अब उनको क्लोथ पहने हुए दिखाया गया है। प्रिस्ट किंग की मूर्तियां मिली, उनको भी क्लोथ पहने दिखाया गया है, और भी ऐसे बहुत सारी चीजें मिली। ये तो मैंने क्लोथ का एग्जाम्पल दिया है, है ना। नेक्स्ट आता है हमारे पास प्रॉब्लम पीसिंग टुगेदर में problem of the interpretation. Early archaeologist thought that the certain object which seem to unusual familiar had the religious significance. ये मैं बता चुकी हूँ कि रिलीजियस कोई सिग्निफिकेंस था ही नहीं, तो ये लोग क्या करते थे, नेचर को वर्शिप किया करते थे। नेक्स्ट से बात करते हैं तो other with the plant motif, तो मैंने कहा ना कि पीपल ट्री को और इनको सबको यूज किया करते, मतलब इन सबको वर्शिप किया करते थे। नेचर की वर्शिपिंग का मतलब यही होता है कि uh, जैसे नेचर को, इसमें सन आ गया, मून आ गया, स्टार्स आ गए, ठीक है, और प्लांट्स वगैरह आ गए, ठीक है, एनिमल्स आ गए, तो सारा ये नेचर से ही रिलेटेड है, है ना, तो इनको ये वर्शिप किया करते थे। सो आई होप आपको सारे के सारे यहाँ पर 11 पॉइंट्स जो है वो 11 जो आपके टॉपिक दिए हुए हैं वो सारे के सारे कवर कर लिए हैं। आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा इन शॉर्ट आपको, ठीक है। अगर आपको और डिटेल में जानना है या फिर आपको जो है वो बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करनी है तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो है वो अड्डा 24/7 के एम्बिशन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। एम्बिशन बैच में एनरोल करने के लिए और मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए कूपन कोड यूज करें Y489। इसमें आपको चैप्टर के साथ साथ में, टॉपिक के साथ साथ में, हर टॉपिक के साथ में आपको डीपीपीज दी जाती हैं, जिससे कि आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक को समझने में और ज़्यादा आसानी हो जाए। प्रैक्टिस करोगे साथ के साथ में तो और ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चाहे वो आपका बोर्ड एग्जाम है, चाहे वो आपका CUET का एग्जाम है, तो उसमें किसी तरह की कोई डिफिकल्टी आप फेस नहीं करोगे। ये महापैक है तो आपके स्टार्टिंग से लेकर के, अब से लेकर के और आपके CUET के एग्जाम तक, यानी कि 15 मंथ तक इसकी वैलिडिटी रहेगी। तो आप इसमें दो बड़े एग्जाम की तैयारी करोगे, अपने बोर्ड एग्जाम की भी प्लस CUET की, और सारे जितने भी बैचेस होंगे वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे, जो भी सिंगल सिंगल बैचेस होंगे। तो मुझे लगता है कि महापैक वाले जो है वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट में रहते हैं, फ़ायदे में रहते हैं, क्योंकि उनको एक या दो बार नहीं, उनको कम से कम टेन टाइम्स रिवीजन करने का मौका मिलता है महापैक के अंदर, क्योंकि एक बार सिलेबस खत्म हो जाता है, फिर दूसरे बच्चों के साथ वो दोबारा क्लास लेते हैं, फिर उसके बाद एक के बाद एक जब नए नए बैच आते हैं तो महापैक वाले सभी के साथ में वो रिवीजन कर रहे होते हैं। तो एक बहुत अच्छी आप प्रिपरेशन करके जा सकते हो। इसमें एनरोल कैसे करना है, इसमें एनरोल करने के लिए आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है।
डाउनलोड करने के बाद आपको एक काम करना है, क्या कूपन कोड लगाना है। ये आपने क्या कर लिया, अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया, ऑल कोर्सेज पे गए। जैसे आप ऑल कोर्सेज पर जाओगे, यहाँ पर यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा, यूजी दिया होगा, आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो, साइंस के हो, आप जिस भी स्ट्रीम के हो या अदर बच्चों को भी आप बता सकते हो कि वो क्या करें, महापैक को जरूर ज्वाइन करें। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप एम्बिशन बैच लेते हो या महापैक लेते हो, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल आप एम्बिशन बैच लेते हो तो इसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर भी आपको बाय नाउ करना है। कूपन कोड मैं बताती हूँ जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, वाई फोर एट नाइन। बस इस कूपन कोड से अप्लाई कर देना है। ट्वेंटी परसेंट के डिस्काउंट पर फोर्टीन मंथ की वैलिडिटी पर आपको ये कोर्स इतने का पड़ रहा है, यानी कि फोर्टीन मंथ में आप इन, इतना इन्वेस्ट कर रहे हो। ट्यूशंस भी जाओगे तो इससे ज़्यादा ही पड़ेगा आपका। जल्दी से जाइए, आज ही इसमें एनरोल कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को, अपने बोर्ड एग्जाम प्लस CUET की प्रिपरेशन को अभी के अभी से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि अर्ली जितना स्टार्ट करोगे उतना ही हमें रिवीजन का मौका मिलेगा और एक अच्छी सी रिवीजन लेकर जाएंगे, अंडरस्टैंडिंग लेकर जाएंगे, तो दोनों एग्जाम हमारे बहुत अच्छे से निकलने वाले हैं, ठीक है। तो कैसा लगा आपको ये आ, वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye to all.